नमस्कार दोस्तों, आप crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं आज सुप्रीम कोर्ट के उच्च फैसले की, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने डीजीपी को लताड़ लगाई और कहा है कि अगर आरोपी के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई तो सख्त कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट करेगा। दरअसल मैं आपको बता दूँ कि क्या कहा है एग्जैक्टली सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा है इस मामले में कि डीजीपी का नाम लेते हुए कहा कि अगर हमारे सामने याचिकाकर्ता को छुआ गया तो कठोर आदेश पारित किया जाएगा। पूरा मामला आपको बताता हूं। 100 करोड़ का साम्राज्य, 50 से ज्यादा मुकदमे, इलाके में खौफ। दो भाइयों की कहानी है। दरअसल अनुराग दुबे और अनुपम दुबे दोनों गैंगस्टर्स हैं, दोनों फर्रुखाबाद के रहने वाले हैं, दोनों के खिलाफ कई मामले दर्ज हैं। दरअसल अनुराग दुबे को के को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अब यह ताजा टिप्पणी की है। ये बताते हैं कि अनुराग दुबे पिछले काफी समय से फरार है, उसके खिलाफ कई सारे मामले यूपी पुलिस ने दर्ज कर लिए हैं। इस बात से वो खफा है और उसने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की। उसके ऊपर एक आरोप और लगाया गया कि उसने जमीन को हथिया लिया है, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट के सामने कुछ दस्तावेज रखे गए तो पता चला कि ये तो खुद ही पीड़ित है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश पारित किया और ये तमाम बातें कही। यहां तक कहा कि शक्ति का शक्ति का एक तरह से मिसयूज किया जा रहा है, पावर को एंजॉय किया जा रहा है, इस तरह की बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही। मैं आपको बताना चाहूंगा दरअसल पूरा मामला क्या है। फर, फर्रुखाबाद के गैंगस्टर है अनुराग दुबे, उसके खिलाफ धोखाधड़ी का मामला है, मारपीट का मामला है, जालसाजी के कई सारे मामले हैं, एनएसए तक उसके ऊपर लगा हुआ है। आप सोच रहे हो एक सुप्रीम कोर्ट ने एक आरोपी का पक्ष क्यों लिया? आखिर इतना मुकदमे होने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने ये क्यों कहा, डीजीपी को क्यों लताड़ लगाई, वो मैं आपको बताता हूं। दरअसल अनुराग का भाई अनुपम है जो कि बीएसपी का नेता ये बताते हैं, और उसके खिलाफ भी कई सारे मामले दर्ज हैं, हत्या का मामला दर्ज है। जाहिर है कि जब दोनों के खिलाफ मामले दर्ज हैं तो पुलिस इनके खिलाफ सख्त एक्शन समय समय पर लेती रहती है। ये दोनों भाई गैंग चलाते हैं और ये बताते हैं कि इनका 100 करोड़ से ज्यादा का साम्राज्य है। आगे आपको बताता हूं, पिछले कुछ समय से ये दोनों पुलिस के रडार पर हैं। ताबड़तोड़ इनकी संपत्तियां कुर्क की जा रही है, क्योंकि ये पता चला है कि जो इन्होंने संपत्ति अर्जित की है वो अपराध के जो से जो अपराध की से जो आय हुई है उसके आधार पर इन्होंने अर्जित की है। अनुपम दुबे मथुरा जेल में बंद है, वहीं उसका भाई अनुराग कई महीनों से फरार चल रहा है। जो टिप्पणी की है वो अनुराग को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने की है। अलग अलग जिलों में 50 से अधिक मामले दर्ज हैं। अनुराग की तलाश में कई जगह छापेमारी की जा रही है। दरअसल अनुराग ने सुप्रीम कोर्ट में एक एंटीसिपेटरी बेल लगाई, अग्रिम जमानत लगाई और उसने कहा कि यूपी पुलिस को सुप्रीम कोर्ट ने खरी खोटी सुनाई। जब यह अर्जी पर सुनवाई हुई तो जब पुलिस का पक्ष सामने आया तो सुप्रीम कोर्ट ने खरी खोटी सुनाई। कोर्ट ने जहां भूमि हड़पने के मामले में अनुराग को अग्रिम जमानत दी। आप सोचिए, आरोप यह लगा था कि उसने किसी की भूमि हड़प ली है, उस मामले में जमानत दे दी। वहीं पुलिस की कार्यशैली पर सख्त टिप्पणी की। 28 नवंबर को जब गैंगस्टर की अग्रिम जमानत पर सुनवाई हो रही थी तो जो न्यायमूर्ति है सूर्यकांत और न्यायमूर्ति उज्जवल भुयान, इनकी पीठ ये पूरे मामले की सुनवाई कर रही थी। पीठ ने पाया कि याचिकाकर्ता के खिलाफ कई एफआईआर दर्ज है और उसे डरा, डर है कि अगर वह जांच के लिए कोर्ट में पेश हो तो उसके खिलाफ एक और मामला दर्ज कर लिया जाएगा। यानी कि यह आरोप अनुराग की तरफ से लगाया गया कि पुलिस उसके खिलाफ लगातार मामले दर्ज कर रही है, यहां तक कि कई फर्जी मामले भी उसके ऊपर दर्ज कर लिए गए हैं। इस मामले में आरोपी के वकील ने दावा किया कि अनुराग हर बार पूछताछ के लिए उपस्थित होते हैं, लेकिन यूपी पुलिस ने सिर्फ पत्र के माध्यम से सम्मन भेजती है। कोर्ट ने पूछा कि आज के जमाने में पत्र क्या चीज है, यानी लेटर क्या है, आपको अगर सम्मन करना है किसी को आप बुला लीजिए थाने। ये तमाम बातें कोर्ट ने कही। दो टूक कहा कि किसी भी परिस्थिति में याचिकाकर्ता को उसके खिलाफ चल रहे मामलों में या किसी नए मामले में अदालत की पूर्व अनुमति के बिना गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। साफ साफ कह दिया कि इस आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा जब तक कोर्ट नहीं कह देता। ऐसा क्यों कहना पड़ा सुप्रीम कोर्ट को, मैं आपको बताता हूं। पुलिस ने जो सुप्रीम कोर्ट का कहना है, उनका कहना है कि पुलिस के लापरवाही और, और असंवेदनशील रवैये को लेकर डीजीपी क्या कर रहे हैं, यह सवाल सुप्रीम कोर्ट ने पूछा। अगर आज आप रिपोर्ट दर्ज करेंगे तो हम ऐसा आदेश देंगे कि आप याद रखेंगे। आखिर एक आदमी पर आप कितने मुकदमे दर्ज करेंगे। इस पूरी घटना से एक बात साफ हो रही है, जो कि याचिकाकर्ता का कहना है कि वो जब भी पुलिस के समक्ष पेश होता है उसके खिलाफ कोई ना कोई नया मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है, इसलिए वो एंटिसिपेटरी के लिए सुप्रीम कोर्ट की शरण में गया। सुप्रीम कोर्ट ने यह टिप्पणी की और यह कहा कि आपकी पुलिस किस खतरनाक क्षेत्र में प्रवेश कर चुकी है, आप पुलिस और सिविल कोर्ट की शक्ति को एक मान रहे हैं। यहां तक कहा कि बड़े आरोपी की जांच होनी चाहिए, लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि समाज में और कोई अपराधी नहीं है या गैंगस्टर नहीं है। कहने का मतलब है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्लियर कट दो टूक लहजे में कहा कि एक आदमी के खिलाफ इतने मामले क्यों दर्ज किए जा रहे हैं, क्यों हैरासमेंट किया जा रहा है, ये पुलिस की एक तरह से पावर का मिसयूज किया जा रहा है, ये बात कही। मुझे याद है एक मैंने वीडियो बनाई थी उत्तर प्रदेश पुलिस को लेकर, गाजियाबाद की पुलिस थी, जिसमें हमने दिखाया था कौशाम्बी पुलिस ने किस तरह से एक बिजनेसमैन को फर्जी रेप के केस में फंसा दिया। जब कोर्ट में मामला गया, जब एसआईटी गठित हुई तो पूरा मामला ही पलट गया। ठीक ऐसा ही इन्हीं तमाम परिप्रेक्ष्य में सुप्रीम कोर्ट को अब यह कहना पड़ा कि उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है, एक आरोपी के खिलाफ दे दनादन मामले दर्ज हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों आप एक बात जरूर सोच रहे होंगे कि ये तो आरोपी है, इसके खिलाफ ऑलरेडी इतने सारे मामले दर्ज हैं, तो फिर ऐसी नरमी क्यों बरत रही है सुप्रीम कोर्ट एक आरोपी के प्रति? दरअसल आरोपी के भी कुछ राइट्स होते हैं, ये नहीं कि अगर उसका चार मामलों में इन्वॉल्वमेंट है तो चार मुकदमे ही दर्ज होने चाहिए, ये नहीं कि उसके खिलाफ चालीस मुकदमे दर्ज कर दिए गए। ठीक इसी परिप्रेक्ष्य में सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की और ये कहा कि किस दौर में प्रवेश कर गई है पुलिस, ये क्या कर रही है पुलिस, अपनी पावर का मिसयूज कर रही है। ये कहा कि जब भी आरोपी आता है एक के बाद एक कितने मुकदमे उसके ऊपर दर्ज करोगे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये माना कि एक आदमी के खिलाफ जो मुकदमे दर्ज हो रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं डाउट है, वो सारे मुकदमे सही नहीं हो सकते। तो ये एक अपने आप में नज़ीर बनेगा सुप्रीम कोर्ट का, ये एक ऐतिहासिक फैसला है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक तरह से कहा जाए वर्क कल्चर को उजागर कर दिया है, किस तरह से उत्तर प्रदेश की पुलिस काम करती है। मैं सभी थानों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सभी पूरी उत्तर प्रदेश पुलिस की भी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ ऐसे थाने ज़रूर हैं जो शायद ये भूल गए हैं कि कानून का भी राज होता है, कानून के हिसाब से कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन इस मामले में जो दूसरा पक्ष है यानी कि पुलिस है, वो मेरी कई पुलिस अधिकारियों से बात हुई उत्तर प्रदेश के, उन्होंने कहा कि गैंगस्टर को लेकर अगर हम सख्ती नहीं करेंगे तो फिर गैंगस्टर तो कहीं ना कहीं बेलगाम हो जाएगा। इस मामले में भी हमने देखा सौ करोड़ का साम्राज्य, इतने सारे मुकदमे अगर किसी गैंगस्टर के खिलाफ दर्ज है तो वो कोई साधु संत तो है नहीं, और जब साधु संत नहीं है तो जाहिर है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन सवाल ये उठता है कि अपराधियों के भी राइट्स होते हैं, ये नहीं कि एक अपराधी के खिलाफ अगर मान लीजिए चार मामलों में उसकी संलिप्तता है तो आप चालीस दिखा दें, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, कानून के हिसाब से कार्रवाई होनी चाहिए। ये फैसला, ये नज़ीर बनेगा मुझे लगता है आने वाले वक्त में, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कट कह दिया कि पुलिस अपनी जो राइट्स है उसका मिसयूज बिल्कुल ना करे, पावर को एंजॉय ना कीजिए, पावर के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। मुझे एक जज का कमेंट यहां पर याद आ रहा है, more responsibility means more powers mean more responsibility, यानी जितनी ज्यादा आपके पास शक्ति होगी उतना ज्यादा आपको जिम्मेदार होने की बेहद सख्त जरूरत है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि जिम्मेदारी जो है वो बहुत बड़ी चीज होती है, और शक्ति के साथ ऐसा माना जाता है कि जब आपके पास पावर आती है तो आप उसका मिसयूज भी करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्लियर कट कहा। तो ये जो फैसला है मैंने इस पर इसलिए वीडियो बनाई क्योंकि ये कहीं ना कहीं ये बताता है उन लोगों के लिए जिन लोगों के खिलाफ गलत मुकदमे दर्ज होते हैं, यानी नया मुकदमा ना दर्ज हो ना गिरफ्तारी हो, ये सुप्रीम कोर्ट को सोचिए बोलना पड़ रहा है। कहने का मतलब है कि इस तरह के मामलों में अगर मुकदमे दर्ज होते हैं तो अपने आप में बेहद सोचने वाली बात है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों जरूर बताइएगा। हमारा मकसद ये था कि सच आपके समक्ष लेकर आया जाए। धन्यवाद दोस्तों।